गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? अच्छे होंगे घर पर। चलिए, हमारा साइंस में सेकंड चैप्टर चल रहा था। हमने सेकंड चैप्टर को स्मॉल इंटेस्टाइन तक फिनिश कर लिया था, लिवर भी पढ़ लिया था और लिवर से जो जूसेस सीक्रेट होते हैं उनके बारे में भी हमने इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर ली थी। अब देखिए, अब लिवर के बाद में जो सेकंड इंपॉर्टेंट ग्लैंड है वो है the pancreas और पैंक्रिएटिक ग्लैंड। ठीक है, पैंक्रियाज। अब ये जो पैंक्रियाज है ये मैं आपको हाईलाइट करके बताता हूँ। आप अपनी बुक ओपन कर लीजिए सेवेंथ क्लास की और जल्दी से आ जाइए पेज नंबर 22। ये पेज नंबर 22 देखा। चलिए अब देखते हैं इसमें पैंक्रियाज कहाँ है। तो pancreas is the, it is here at the top of the page, the pancreas. अब देखिए, याद रखिए पैंक्रियाज कहाँ होता है। मैंने आपको एलिमेंट्री कैनाल के बारे में बताया था ना, तो जो एलिमेंट्री कैनाल होती है आप पेज नंबर 17 पर जाकर पैंक्रियाज की पोजीशन देख सकते हैं कि हमारे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उस डाइजेस्टिव सिस्टम में पैंक्रियाज कहाँ पे लोकेट है। तो देखिए पेज नंबर 17 पे जो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम का डायग्राम बना हुआ है, इस डायग्राम में स्टमक के ठीक नीचे just under the stomach pancreas is present. Okay, अब पैंक्रियाज के बारे में जो डिटेल है ये हमको पेज नंबर ट्वेंटी सेकेंड से कलेक्ट करनी है। तो आप सभी बच्चों ने बुक ओपन कर ली होगी and come to the page number twenty second और मैं इसको रीड कर रहा हूँ पैराग्राफ को, आप मेरे साथ मैच करते चलिए, ठीक है, और समझते चलिए। चलिए इसको छोटा कर देते हैं, थोड़ा सा जूम आउट कर दिया मैंने इसको, ठीक है, और स्टार्ट करेंगे हम। कहाँ से स्टार्ट करेंगे? फ्रॉम the beginning, यहाँ से, ठीक है। तो it is a large cream coloured gland located just below the stomach. मैंने बताया था ना अभी आपको, स्टमक के ठीक नीचे। The pancreatic juice is और juice acts on carbohydrates and proteins and change them into simpler forms. तो पैंक्रियाज क्या करता है, स्टमक के नीचे होता है और इससे जो जूस सीक्रेट होते हैं उनको पैंक्रियाटिक जूस कहते हैं। और ये किसके ऊपर वर्क करते हैं? ये कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन इनको डाइजेस्ट करते हैं, इनके सिंपल फॉर्म में इसको कन्वर्ट कर देते हैं। The partially digested food now reaches the lower part of the small intestine where the intestinal juices, uh, juices complete the digestion of all component of the food. The carbohydrate get pro-, broke down into simple sugars such as glucose, fat into fatty acids and glycerol, and proteins into amino acids. Okay.
तो देखिए अब ये जो डाइजेशन है ये हमारा माउथ से स्टार्ट हुआ था, बकल कैविटी से स्टार्ट हुआ था, कुछ, अ, स्टमक में हुआ, कुछ स्मॉल इंटेस्टाइन के ड्यूडेनम में हुआ, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन के नीचे और आगे वाले पार्ट में स्टार्ट हो गया। अब देखिए जब डाइजेशन हो जाता है तो डाइजेशन के बाद में क्या होता है, अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, फिर आगे हम समझेंगे कि मैं आपको एक्चुअली बताना क्या चाह रहा हूँ। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि you have to feel some time या हेडेक, आपको कभी-कभी हेडेक भी हुआ होगा। तो क्या होता है, we take medicine and swallowed it. अब जब आप मेडिसिन खा लेते हैं तो ये कहाँ जाती है, just reach into the stomach, stomach में चली गई। अब स्टमक में पहुँचने के बाद में आपका तो सिर दर्द कर रहा था और थोड़ी देर बाद you may feel better. क्यों अच्छा लगता है आपको? क्योंकि अब आपको कोई भी हेडेक नहीं हो रहा है। अब ये कैसे पॉसिबल हुआ? आपने तो दवाई खाई थी, वो तो स्टमक में गई, स्टमक तो नीचे होता है, एब्डोमेन में होता है, और हेडेक सिर में होता है, तो सिर में मेडिसिन कैसे पहुँची? ध्यान आ रहा है कुछ मैं बताना चाह रहा हूँ। तो देखो कैसे होता है, होता क्या है कि जब हम कुछ खाते हैं तो वो डाइजेस्ट हो जाता है, सिंपलर फॉर्म में चेंज हो जाता है, सिंपल यूनिट में चेंज हो जाता है। और ये जो सिंपल पार्ट्स होते हैं या सिंपल फॉर्म होता है, ये एब्जॉर्ब हो जाता है। कहाँ से एब्जॉर्ब होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब हो जाता है। अब ये एब्जॉर्ब होने की जो प्रोसेस है ये अब हम देखेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक में, absorption in the small intestine, name ileum. ठीक है, अब देखिए मेडिसिन भी एब्जॉर्ब हो जाती है, एब्जॉर्ब होकर ये ब्लड में पहुंच जाती है, ब्लड हमारी बॉडी में सर्कुलेट होता है। तो जब ब्लड हेड में पहुंचता है तो हेड के जिस पोर्शन में दर्द हो रहा होता है वहाँ पर हमको कैसा फील होता है, रिलैक्स। ठीक है, तो ये एब्जॉर्प्शन वाला जो प्रोसेस है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, देखिए एब्जॉर्प्शन में क्या होता है, हमारी जो इंटेस्टाइन होती है, देखिए इंटेस्टाइन कहाँ पर है, ये इंटेस्टाइन है, ये वाला जो आप पार्ट देख रहे हैं इंटेस्टाइन का, ये इंटेस्टाइन है। ठीक है, और ये जो आप देख रहे हैं ये ब्लड कैपिलरीज हैं जो इस इंटेस्टाइन से कनेक्ट हैं। ठीक है, अब इंटेस्टाइन को अगर हम कट करके देखते हैं, देखें तो उसका जो इनर पोर्शन है वो कैसा दिखता है, थोड़ा बड़ा दिखता है, लार्ज दिखता है। माइक्रोस्कोप में जब देखेंगे तो वो कैसे दिखेगा, इस टाइप का दिखेगा। ये इंटेस्टाइन को लार्ज करके देख रहे हैं हम। ठीक है, इसको और अगर हम लार्ज करके देखें और बड़ा करके देखें तो ये जो पोर्शन है ये वाला इतना पोर्शन, जब इतने पोर्शन को हम और बड़ा करके देखेंगे तो ये कैसा दिखेगा, ये इस टाइप का दिखेगा।
ठीक है, और ये ये उसका और अपर पोर्शन है इसका। ये इतने पोर्शन को हमने और ज़्यादा डिटेल करके देखेंगे तो ये ऐसा दिखेगा, ठीक है। इसमें से भी अगर हम एक सिंगल यूनिट को, एक सिंगल यूनिट को अगर हम इतने पोर्शन को, एक सिंगल पोर्शन को और बड़ा करके देखेंगे माइक्रोस्कोप में तो वो ऐसा दिखेगा, ठीक है। अब इसको मैं हाईलाइट करके बताता हूँ। ये है पूरी एब्जॉर्प्शन यूनिट, ये मैंने जूम करके बता दिया आपको। देखिए कितना डिटेल दिख रहा है ना, डिटेल। तो देखिए ये इस टाइप का होता है। अब ये देखिए ये क्या है, ये तो इंटेस्टाइन की लाइनिंग होती है, ठीक है। ये सब सिंगल सेल होती है, यहाँ बहुत सारी सेल्स दिख रही हैं। इसके नीचे क्या होता है, जस्ट अंडर this lining क्या होता है। अच्छा, ये जो लाइनिंग मैं बोल रहा हूँ, इस लाइनिंग, इस लेयर को क्या बोलते हैं, एपिथेलियम। ये ई दिख रहा है अभी आपको, अभी मैं आपको नाम भी दिखा दूंगा। और इस एपिथेलियम के नीचे ब्लड कैपिलरीज होती हैं। ये ब्लड कैपिलरी है, ये भी ब्लड कैपिलरी है, ये दोनों ब्लड कैपिलरीज हैं, ठीक है। चलिए अब मैं आपको नाम दिखा दूं तो ये देखिए ये आ गए नाम, ठीक है। तो ये हो गया एपिथेलियम और ये हो गया ब्लड कैपिलरी, ठीक है। तो यहाँ से क्या होता है, जो भी हम, अब ये कहाँ होता है, ये इंटेस्टाइन का इनर पार्ट है। ये इधर तो क्या है, ये इनर है, ये पूरी इंटेस्टाइन राउंड होती है, गोल होती है ना, ठीक है। तो ये यहाँ जो भी फूड होता है, डाइजेस्टेड फूड जो होता है, वो जब डाइजेस्ट हो जाता है, डाइजेस्ट होने के बाद में यहाँ से अंदर चला जाता है और अंदर कहाँ जाता है, वो पहुँचता है ब्लड कैपिलरी में। और फिर ब्लड कैपिलरीज इसको अपने साथ कैरी करके कहाँ ले जाती है, हार्ट में। अब हार्ट से क्या होता है, हार्ट जब पंप कर देता है तो पूरी बॉडी में ये मटेरियल जो हमने खाया था डाइजेस्ट होने के बाद में पहुंच जाता है, ठीक है। अब मैं इसका नाम बता देता हूँ। तो ये क्या है, मैं ज़रा फिगर्स को एडजस्ट कर लूँ, फिर आपको वन बाय वन बताता हूँ सब। अब देखिए मैंने ये फिगर एडजस्ट कर लिया। अब देखिए ये तो है इंटेस्टाइन, ठीक है। इंटेस्टाइन को और बड़ा करके दिखाया तो ये कुछ ऐसी दिख रही है। फिर इसके इतने पोर्शन को हमने कट करके देखा तो ये कुछ ऐसा दिखता है। फिर इसके इस पार्ट को अगर हम बड़ा करके देखेंगे तो वो ऐसा दिखेगा। फिर इसके किसी एक सिंगल पार्ट को अगर हम बड़ा करके देखेंगे तो वो ऐसा दिखेगा। मीन्स ये सारी चीज़ें कहाँ पर होती हैं, यहाँ इधर इंटेस्टाइन में, यहाँ पर, ठीक है। और इससे ये ब्लड कैपिलरीज कनेक्ट होती हैं। समझ गए कितना कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है हमारी बॉडी का, लेकिन पढ़ने में कितना इजी है, ठीक है। चलिए अब मैं बताता हूँ कहाँ कहाँ पे क्या क्या होता है, आप भी मेरे साथ रीड कीजिए।
और समझने की कोशिश कीजिए, हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना paragraph absorption in the small intestine. अब देखिए मैं रीड कर रहा हूँ, मेरे साथ मैच करिए। The digested food can now pass into the blood vessel in the wall of the intestine. This process is called absorption. The inner wall of the small intestine have thousands of finger-like outgrowth. These are called villi or singular villus. Okay, तो ये जो विलीज हैं, ये विलस हैं, ये क्या है, फिंगर लाइक स्ट्रक्चर। ये देख रहे हैं ना, फिंगर जैसे स्ट्रक्चर, ठीक है। See in the figure given below, ये मैंने आपको दिखा दिया। चलिए आगे चलते हैं, अगला पैराग्राफ, इस पैराग्राफ को हम रीड करेंगे, ठीक है। आपको बुक में दोनों चीज़ें दिख रही होंगी, इधर डायग्राम भी दिख रहा होगा और ये पैराग्राफ भी है। Can you guess what the role of the villi could be in the intestine? The villi increase the surface area for absorption of the digested food. Each villus has network of thin and small blood vessels close to its surface. The surface of the villi absorb the digested food material. The absorbed surf-, substances are transported by blood vessels to come to the page number 23rd, two different organs of the body where they are used to build complex substances such as the proteins required by the body. अब देखिए मैं भी पेज नंबर 23rd पर आ जाता हूँ। आप तो सभी बच्चे पहुँच गए पेज नंबर 23rd पर, ठीक है। चलिए मैं भी आ गया पेज नंबर 23rd, ये आ गया पेज नंबर 23rd। ओके, चलिए यहाँ तक मैंने रीड कर लिया है। कहाँ तक रीड कर लिया है आपको बता देता हूँ। ऑफ द बॉडी यहाँ तक रीड कर लिया, ठीक है। अब ये जो रिक्वायर्ड है, इस, इस पूरे, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, required by the body, this is called assimilation. अब एसिमिलेशन आएगा इधर क्वेश्चन कहीं, तो याद रखिएगा एसिमिलेशन क्या होता है। फिर दोबारा से रीड करता हूँ मैं एसिमिलेशन। देखिए, the absorbed substances are transported by the blood vessels to different organ of the body where they are used to build complex substances such as the proteins required by the body. This is called assimilation. In the cells, glucose broken down with the help of oxygen into carbon dioxide and water and energy is released. The food that remain undigested and unabsorbed then enters into the large intestine. तो large intestine में क्या पहुंचता है? रिमेनिंग फूड जो डाइजेस्ट नहीं होता या जिसका एब्जॉर्प्शन हमारी बॉडी में नहीं होता, वो लार्ज इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है। फिर देखिए, फिर आगे क्या होता है, लिम्फ। अब लिम्फ क्या है? लिम्फ भी याद रखिए, ब्लड जैसे ब्लड होता है हमारी बॉडी में, ऐसे लिम्फ होता है। Lymph is the light yellow fluid which is present in the tissue. It is also called tissue fluid और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड।
As its bathes the cell and lies outside cells, lymph flows in the lymphatic ducts and help in the transportation of digested fat. तो जो डाइजेस्टेड फैट होती है उसको ट्रांसपोर्ट करने का वर्क किसका है? लिम्फ का। कार्बोहाइड्रेट कौन करता है ट्रांसपोर्ट? ब्लड। ठीक है, प्रोटीन कौन ट्रांसपोर्ट करता है? ब्लड। और जो फैट होता है उसको ट्रांसपोर्ट करने का वर्क किसका है? लिम्फ का। तो याद रखिए lymph help to transport fat. अब आ जाते हैं हम लार्ज इंटेस्टाइन पर। ठीक है, ये छोटा सा स्पेल आया था हमारा। ठीक है, अब हम आ जाते हैं लार्ज इंटेस्टाइन। ये रही हेडिंग लार्ज इंटेस्टाइन। अब लार्ज इंटेस्टाइन मैंने आपको बताई थी, ये 1.5 मीटर लॉन्ग होती है और स्मॉल इंटेस्टाइन 7.5 मीटर लॉन्ग होती है। लेकिन जो लार्ज इंटेस्टाइन है ये मोटी ज़्यादा होती है, इसका डायामीटर ज़्यादा होता है और स्मॉल इंटेस्टाइन का डायमीटर कम होता है, इसलिए उसको स्मॉल बोलते हैं। इसका डायमीटर ज़्यादा होता है इसलिए इसको लार्ज बोलते हैं। ठीक है, चलिए मेरे साथ रीड कीजिए, यहाँ से रीडिंग स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। The undigested food can not be absorbed by the blood and is passed to the large intestine which consists of two part, that is initial part is called colon which is followed by the rectum. अब इसके दो पार्ट होते हैं, पहला पार्ट होता है कॉलन और दूसरा पार्ट होता है रेक्टम। ठीक है, फिर यहाँ से स्टार्ट करते हैं। The large intestine is wider and shorter than small intestine. अब वाइडर मीन्स ये स्मॉल इंटेस्टाइन से चौड़ी होती है, शॉर्टर मीन्स लेंथ में कम होती है। It is about 1.5 meter in length. Its function is to absorb water and some salt from the undigested food material. The remaining waste passes into the rectum and remains there as semi-solid feces. Okay, तो ये feces, which material is stored in rectum, तो आप बता सकते हैं, आपको बताना होगा अगर आपसे पूछा जाए तो it is called feces. Rectum store the feces temporarily. The fecal matter is removed through the anus from time to time. This is called egestion. तो इजेशन क्या है? इजेशन एक प्रोसेस है। इस प्रोसेस में हम क्या करते हैं, we remove, we get rid of fecal matter time to time. Okay, चलिए डाइजेस्टिव ग्लैंड्स। अब डाइजेस्टिव ग्लैंड्स को देख लेते हैं, कौन कौन सी डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होती हैं।
तो देखिए बहुत सारी डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? Salivary glands, liver, pancreas are the main digestive gland which secrete the digestive juices for the digestion of food. Food को डाइजेशन करने के लिए ये सब डाइजेस्टिव जूसेस सीक्रेट करती हैं। All the absorb nutrients are not needed to once by the body. The body store them in various form until they are needed. Excess amount of glucose is convert into glycogen. अब जो ज़्यादा ग्लूकोज होता है वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट हो जाता है and it is stored in the liver. The fat as such are stored in the adipose tissue. Excess of amino acid are used for building protein in the muscle, muscular tissue. Okay, अब देखिए ग्रीन बॉक्स में एक टिप है, टिप टू स्टे हेल्दी। आप हेल्दी कैसे रह सकते हैं, इसके लिए टिप्स है। अब इस टिप्स को भी रीड कर देता हूँ मैं, मेरे साथ मैच करिए। There are some disorder in the process of digestion developed due to irregular food habits like taking stale, spicy, oily, overcooked food. अब देखिए स्टेल फूड, स्टेल फूड क्या होता है? स्टेल फूड का मतलब होता है बासा खाना। बासा खाना, ज़्यादा बासा खाना मत खाइए। स्पाइसी, बहुत ज़्यादा स्पाइसी मत खाइए। ऑयली, बहुत ज़्यादा ऑयली भी मत खाइए। ओवर कुक्ड फूड, बहुत ज़्यादा पका हुआ, मतलब इतना पका हुआ कि वो, वो बर्निंग कंडीशन तक आ जाए, जलने लगे, इतना नहीं, हमको ऐसा फूड नहीं खाना चाहिए। और एक और चीज़, जो पैक्ड मटेरियल्स होते हैं, जो कि लोकल आइटम्स होते हैं, उनको भी नहीं खाना चाहिए, ठीक है। ऐसे मटेरियल जिनको प्रिजर्व किया जाता है नाइट्रोजन के साथ में, नाइट्रोजन गैस अगर उनमें फिल है और वो प्रिजर्व किए गए हैं, तब आप उनको खाइए, लेकिन कम, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा ऑयली होते हैं। They may cause constipation, ulcers, etc. All these disorder can be avoided by eating simple food. आप सिंपल फूड खाइए, constituting lot of vegetables and fruits among the regular and proper food habits. ठीक है, अच्छी चीज़ें खाइए, वेजिटेबल्स भी ग्रीन वेजिटेबल्स खाइए, ग्रीनली वेज फ्रेश वेजिटेबल्स खाइए, फ्रूट्स खाइए, इससे आप हेल्दी बने रहेंगे। तो आपको क्या क्या नहीं खाना है, आपको अवॉइड करना है stale food, spicy food, oily food, over cooked food, इन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है। अगर आप इनको छोड़ देंगे या कम खाएंगे तो आप you will become a more healthy. अभी आप हेल्दी होंगे, फिर और हेल्दी हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे हमारी हेडिंग है inflammation in the digestive system, the diarrhoea. अब डायरिया क्या है? डायरिया एक डिजीज़ है जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में होती है। सिंपली इस बीमारी में हमको क्या होता है, उल्टी होती है और लूज मोशन, दस्त लग जाते हैं, ठीक है।
अब ये एक्चुअली होता क्या है, तो यहाँ से रीड करता हूँ मैं, आप मेरे साथ मैच करते चलिए। It is a condition in which excessive and frequently focal discharge of fluid leaves as bowel. You might have experienced sometime the urge to pass water stool frequently. Okay, water stool. Stool is what? Water stool, it is comes from the anus. Okay, जो एनस के थ्रू वाटरी सब्सटेंस निकलता है उसको बोलते हैं हम water stool. Okay, this condition is actually known as diarrhoea. It may be caused by careless eating or drinking, by food poisoning or indigestion or by infections. They may soon lead to they may soon lead to a diarrhea, a dangerous dehydration, loss of water. And come to the next page. Okay, this is because of the excessive loss of water and salt from the body. It is very common in India, particularly among children. Okay, अभी आप बच्चे हैं, ठीक है, बच्चों को डायरिया जल्दी होता है। अब देखिए, मान लीजिए किसी बच्चे को डायरिया हो गया तो अब उसकी हीलिंग कैसे होगी? तो आपने एक नाम सुना होगा ओ आर एस घोल, ठीक है। O R S, O means oral, R means rehydration and S means solution. Dehydration का मतलब क्या होता है? जब पानी ज़्यादा निकल जाए हमारी बॉडी से उसको डिहाइड्रेशन बोलते हैं, और पानी को दोबारा से बॉडी के अंदर पहुंचाना, रिगेन करना, बॉडी के जो सेल्स हैं, जो टिश्यूज़ हैं, वो पानी को दोबारा से गेन करेंगे तो उसको बोलते हैं हम रिहाइड्रेशन। और जिस सॉल्यूशन के थ्रू ये होता है, जिस मेडिसिन के थ्रू होता है, उसको ओ आर एस कहते हैं। अब इसको ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये माउथ के थ्रू इंटेक करते हैं हम। अब है digestion in grasses eating animal. अभी तक जो हमने डाइजेशन पढ़ा ये हमने ह्यूमन में पढ़ा था। अब जो ग्रास ईटिंग एनिमल होते हैं उनमें हम डाइजेशन पढ़ेंगे, तो उनमें डाइजेशन कैसे होता है चलिए इसको भी समझ लेते हैं। देखिए यहाँ आपको एक पिक्चर दिख रही है काऊ की, ये काऊ है, ठीक है। ये जो एनिमल है इसको बोलते हैं हम रूमिनेंट। क्या बोलते हैं? रूमिनेंट। अब ये रूमिनेंट क्या होता है? रूमिनेंट एनिमल ऐसे एनिमल होते हैं जो जुगाली करते हैं। जुगाली जानते हैं ना आप? एक्चुअली ये क्या करते हैं, इनके माउथ में जो पहले तो ये खूब सारा खा लेते हैं ग्रास, जल्दी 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 खा लेते हैं, उसके बाद में फिर ये एक जगह बैठ जाते हैं या रिलैक्स फॉर्म में जब ये होते हैं तब इनके स्टमक से जो ग्रास इन्होंने पहले खाई थी, अब वो रिटर्न होती है, रिटर्न होकर फिर माउथ में आती है। जो माउथ में जब ये स्टमक से होकर रिटर्न होकर माउथ में जब ये दोबारा आती है तब इसको बोलते हैं हम कड। क्या बोलते हैं? Cud. Here is cud is return. Cud कहाँ है? तो देखिए कड ये रहा, हम्म, ये रहा कड, ठीक है। तो the food gets partially digested and is called cud. हल्का सा डाइजेस्टेड होता है। अब देखिए मैं कब ये इसकी पूरी प्रोसेस बताता हूँ, ये कहाँ कहाँ जाता है, ठीक है। तो देखिए हम इसको देखते हैं, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ पेन का, ग्रीन नहीं, ग्रीन नहीं, रेड ले लेते हैं। देखिए सबसे पहले क्या होता है, आप मेरे साथ देखिए, ये माउथ है और ये ग्रास, ये ग्रास कहाँ जा रही है, ये ग्रास पहुँच रही है, ये इस लाइन को फॉलो करते हुए है यहाँ, ठीक है। हम्म, नहीं, ये ग्रास पहुँचती है सबसे पहले यहाँ इधर स्टमक में, ये वाले स्टमक में यहाँ स्टोर रहती है, फिर रिटर्न होती है यहाँ से, तो ये अगेन रिटर्न होके माउथ में आती है, फिर माउथ से ये बहुत फाइन ग्राइंड होने के बाद में ये दोबारा यहाँ आती है, यहाँ से फिर ये आगे चली जाती है। ये पूरा पाथ होता है। मतलब क्या हुआ, अगर मैं आपको बताने की कोशिश करूँ तो ये एम फॉर माउथ और ये एस फॉर स्टमक, ठीक है, और ये जी फॉर ग्रास। तो देखो ग्रास क्या करती है, सबसे पहले ग्रास माउथ में, माउथ से स्टमक में, स्टमक से फिर माउथ में आएगी, ठीक है, और जब ये माउथ में आएगी तो फिर अब यहाँ ये च्यूड होगी, ग्राइंड होगी, इसके बाद में फिर ये दोबारा स्टमक में और यहाँ से फिर इंटेस्टाइन में। देख रहे हैं आप, दो कलर से मैंने शो किया है, M for mouth, S for stomach. तो जो रूमिनेंट एनिमल होते हैं वो क्या करते हैं, पहले ग्रास खा लेते हैं, माउथ के थ्रू ये स्टमक में जाता है, स्टमक से फिर ये वापस माउथ में आता है, माउथ में बहुत अच्छा बारीक पिसने के बाद में फिर ये दोबारा स्टमक में जाता है, फिर स्टमक से इंटेस्टाइन में जाता है। तो ये वाली जो प्रोसेस होती है थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। इनका जो स्टमक होता है वो हमारे स्टमक की तरह नहीं होता है, इसके डिफरेंट पार्ट होते हैं, ओमेसम, रेटिकुलम और एब ओमेसम। इनका जो स्टमक होता है उसके कितने पार्ट होते हैं, थ्री पार्ट होते हैं। ये तीनों पार्ट मैं आपको हाईलाइट करके दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा जो स्टमक होता है सिंपल एक ही स्टमक होता है, स्टमक बोलते हैं। और जो ग्रास ईटिंग एनिमल्स हैं लाइक काउ, उनमें देखिए एक ओमेसम ये स्टमक का पार्ट, रेटिकुलम ये भी स्टमक का पार्ट और एब ओमेसम ये भी स्टमक का पार्ट होता है, ठीक है। क्योंकि अब ऐसा क्यों होता है, इनकी बॉडी में ऐसा इसलिए होता है, याद रखिए ग्रास जो होती है वो बहुत ऐसा सब्सटेंस होती है, उसमें सेलुलोज होता है और सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के लिए उसको बार बार ग्राइंड करना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए इनकी बॉडी में पहले ये रफ़ ग्राइंड करते हैं, बाद में फिर ये कर्ड के फॉर्म में फाइन ग्राइंड करते हैं, फिर स्टमक में पहुंचती है। ठीक है, ये तो था हमारा क्या digestion in grass eating animal. इसके बाद में हम आ जाते हैं पेज नंबर 25 पर। पेज नंबर 25 पर हम देख रहे हैं यहाँ है feeding and digestion in amoeba. ये हमारे चैप्टर का लास्ट पोर्शन है। इसके बाद में स्टार्ट हो जाती है एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज जैसा कि मैंने कहा था ये दोनों चैप्टर हो जाएंगे। तो जो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होगा आपका उसमें हम चैप्टर वन और चैप्टर टू दोनों की एक्सरसाइज एक साथ कंप्लीट करेंगे। ठीक है, तो अभी इसको आप मेरे साथ देखिए। चलिए देखते हैं, इसको थोड़ा सा हाईलाइट करना है। चलिए देखिए, अब ये जो feeding and digestion in amoeba है, अगर हम इसको देखें तो अमीबा क्या है? अमीबा एक यूनिसेलुलर एनिमल होता है। ये अमीबा का डायग्राम है। देखिए इस डायग्राम के थ्रू मैं बता देता हूँ आपको, पूरा सिस्टम समझा देता हूँ। देखिए अमीबा क्या होता है, ये एक सिंगल सेल एनिमल होता है, कुछ ऐसा। ठीक है, कोई भी जो फूड पार्टिकल होता है वो इसकी बॉडी पे आता है। ठीक है, सपोज़ कीजिए ये आ गया ब्लू कलर का। अब ये अमीबा क्या करेगा, इसको पूरा का पूरा एनगल्फ कर लेगा। ठीक है, तो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बनेगा। ठीक है, और इन इसकी बॉडी में ये पहुंच जाएगा। ठीक है, तो ये आप ये प्रोसेस देख रहे हैं, इसमें यहाँ ये फूड पार्टिकल है और ये यहाँ पहुंच गया और फिर ये यहाँ लास्ट में आ जाता है। अब जब ये बॉडी से बाहर निकलता है तो बॉडी से बाहर निकलने की भी प्रोसेस सेम होती है। क्या होता है, जैसे ये अमीबा है और यहाँ ये डाइजेस्टेड फूड है, अनडाइजेस्टेड फूड है। अब ये जो अनडाइजेस्टेड फूड है तो क्या होगा, जहाँ पर ये होगा वहाँ से ये वाली जो इसकी इस लेयर होती है ये डिज़ोल्व हो जाती है। ठीक है, कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर बन जाएगा इसका, मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। कुछ ऐसा हो जाएगा ये। ठीक है, और ये डाइजेस्ट अनडाइजेस्टेड मटेरियल बाहर आ गया। ठीक है, ये हो गया वेस्ट, इजेस्टेड वेस्ट। तो ये पूरी प्रोसेस दिखाई है, यहाँ से फूड इनटेक हो रहा है और यहाँ से जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल है वो बाहर निकल रहा है। ये पूरा सिंगल सेल होता है। ठीक है, एक ही सेल से बना हुआ होता है, तो इसी में एक सिंगल सेल में ही इंटेक होता है और सिंगल सेल से ही इजेशन होता है। ठीक है, तो ये था हमारा चैप्टर न्यूट्रिशन इन animal. ठीक है, आप इस चैप्टर को, इस वीडियो लेक्चर को बार-बार देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। जब हमारा नेक्स्ट लेक्चर आएगा तो उस लेक्चर में हम चैप्टर वन और चैप्टर टू के क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज को कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए बाय, गुड बाय।